जै साइरा मैं प्रिज मुनसूरी आपका अपने इस चैनल में स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे जुकाम ठीक करने के ग्रेलू नुस्खे पांच मिनट में जुकाम ठीक करें सर्दी जुकाम होने पर आप ग्रेलू नुस्खे अपना सकते हैं इन से आपको रहत मिलेगी तथा आप अपने आपको ठीक मैसूस करेंगे आईए पताते हैं करेलू नुस्खे क्या है और कैसे इनको इस्तेमाल करना है इनकी पूरी जानकरी आपको दे जाएगी सर्दी जुकाम होने पर आप कच्चा जीरा जिन में तीन या चार बार एक चमच मूह में डालकर अच्छी तरह से चबाते हुए खाएं इससे आपके जुकाम में आपको रहत मिलेगी तथा आप मैसूस करेंगे कि सर्दी दूर हो रही है जीरे को लीजिए मूह में डालिए चबाते जाएं जीरे जीरे चबाते जाएं इसका रस चूचते जाएं आपको सर्दी में रहत मिलेगी इससे पेट के रोग भी ठीक होंगे एक किलास पानी में 2-3 चमच जीरे डालें उसे अच्छी तरह से उबालें पानी को किलास में डाल कर 5 या 6 तुलसी की पति डालें तथा फिर फिलाएं एक शमस शहत चाट कर उपर से जीरे वाला पानी यदि हो सके तो अधरक भी डालें चाय की तरह पिए आपको बहुत बहुत आराम मिलेगा गरम-गरम की पिए सुहाका लें, सुहाके को गरम तवे पर डालें पहले पानी बन जाएगा, उसके बाद सफेद हो जाएगा जब पूरी तरह से फूल कर सफेद हो जाएगा उसे उतार लें अच्छी तरह से पीस कर, छान कर, एक शीशी में रख लें इसे आपने इस्तेमाल करना है, कैसे करना है, ये हम आप आपको बताएंगे चोटे बच्चों को चावल के दाने जितना शहत में मिलाकत कटाने से सर्दी जुकाम खांसी ठीक होती है बड़े व्यक्ति चम्मच का चोथा हिस्सा शहत के साथ लें उपर से गरम चाए पीएं या गरम पानी पीएं, मलाई के साथ भी ले सकते हैं इससे सर्दी जुकाम खांसी ठीक होती है और बलगम बाहर निकलाती है ये बहुत ही कारगर उपाय है, टोटका है, आप करें तो बहुत लाब मिलेगा किलोए, किलोए एक उदा होता है, इसके छोटी सी टाहनी लेकर एक गिलास पानी में डाल कर उबालें जब चोथा हिसा पानी रह जाए, उसका सेवन करें, बजार में किलोए की गोलियां भी मिलती हैं, बितांजली द्वारा भी तियार की जाती है, रामदेव द्वारा यदि आप गिलोय लेते रहें तो तुकाम क्या आप अन्य रोगों से भी बचे रहेंगे इसे आप दिन में दो बार ले सकते हैं इसका कोई side effect नहीं है किसी तरह की परशानी नहीं है चाहे कोई ठीक है बिमार है कोई भी ले सकता है एक गिलास दूद में 3 चमच बेशन और एक चमच गी डालें इसको अच्छी तरह से उबालें जब चोथा हिस्सा रह जाए तो इसमें चीनिय गुट डालें इसका गरम-गरम सेवन करें यह सर्दी जुगाम के लिए राम बान टोटका है यह आपको बहुत हीट देगा सारी सर सुखी खांसी के लिए करना है यापको सुखी खांसी है और बलगम बाहर नहीं आ रही है तो राजें को सोते समय जो इशेगी करब दूठ के साथ मे दो टिन काली सुखी मिर्च द्यादेदर लाब ओगा इसके बाड कम से कम दो llegar रहाम इतर पानिना प्कूए पानुए सूखी खांसी में बहुत ही अच्छा राम मिलेगा यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें क्योंकि हम बहुत अधिक जानकारियां डालते हैं हेल्थ टिफ्ट डालते हैं जोते सबंदी जानकारियां डालते हैं हम कोई भी आपको मसीबत आती है कोई मुश्किल है कोई सवाल करना चाहते हैं कोई आपकी समस्या है किसी भी परकार का आप सवाल करना चाहते हैं तो आप मुझे वट्सैप कर सकते हैं मैं आपको आप सवाल लिखकर बेजेंगे अपना नाम बेजेंगे मैं आपको बताऊंगा कि उसका हल क्या है और समस्या कैसे दूर होगी आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यदि मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक भी जरूर करें सब्सक्राइब करने से आपको आगे भी ह नाम से है यूट्यूब पर आप सर्च भी कर सकते हैं यदि ब्रिज मौन सूरी टाइप करेंगे तो मेरा चैनल खुल जाएगा और आप सारे वीडियो देख सकते हैं साहिराम खुश रहिए जै साहिराम